नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भंडारे वाली मिक्स वेज या annakut ki sabji, जिसे हम त्योहार के टाइम में बनाते हैं। बहुत ही डिलीशियस सब्जी की रेसिपी है और बहुत ही सिंपल है बनाने में। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर कोई भी सब्जी आप ले सकते हैं जो आपके किचन में हो या फ्रिज में हो। इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता कि ये चीज़ चाहिए। सिर्फ लेस वाली सब्जियाँ जैसे भिंडी वगैरह नहीं लेनी है और जो कड़वे स्वाद वाली होती है वो नहीं लेनी है। तो यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, टमाटर ली है, आलू को लिया है मोटा काट कर, और बैगन अभी नहीं कट किया है, उसे बाद में डालने के टाइम ही कट करके डालूँगी। और कुछ मसाले अदरक, हरी मिर्च, काली मिर्च और लौंग को कूट लिया है। सभी चीज़ों की मैं डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ, तो आप ज़रूर चेक किया करें। और सरसों का तेल गरम करेंगे दो बड़े चम्मच, इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, दो तीन तेज़पत्ता और थोड़ी सी हींग डालेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। जब थोड़ा भून जाएगा तब इसमें कूटा हुआ मसाला जो हमने तैयार किया है वो डालकर दो मिनट पका लेंगे। जब मसाले से खुशबू आने लगेगी तब सबसे पहले मैंने परवल को डालकर थोड़ा सा भून लिया है, क्योंकि परवल का छिलका थोड़ा हार्ड होता है, भून लेने से स्वाद अच्छा आता है। दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें आलू और बाकी सब्जियां भी डाल देंगे। तो जब परवल थोड़ा सा गोल्डन टाइप का हो जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ हल्का सा इसमें ऑयल का कोटिंग हो जाएगा, उतना ही भूनना है। इसके बाद आलू जो हमने पानी में भिगा कर रखा था वो भी डाल देंगे और बाकी सभी सब्जियां भी। तो बैगन भी मैंने यहाँ पर कट कर लिया है और बाकी सब्जियां beans, cabbage, केला है, मूली है, सभी डाल दिया है। साथ ही नमक, हल्दी और धनिया पाउडर भी डालेंगे और लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अभी सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा है तो चलाने में मुश्किल हो रही है, इसलिए ढककर इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। तब ये सब्जियां गल जाएंगी तो फिर हम आसानी से मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर सब्जियों की क्वांटिटी थोड़ी कम हो गई है गलने के बाद, तो इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम को मीडियम ही रखना है ताकि सब्जियां जले नहीं और अच्छे से पक भी जाए। तो यहाँ पर सब्जियों का पानी सूख चुका है, तो मैं थोड़ा पानी डाल रही हूँ इसमें, एक कप के करीब। और ये सब्जियां अभी आधी कुक हो चुकी हैं, तो इसमें मोटे कटे हुए टमाटर भी मैंने डाल दिया है। फिर से 10 मिनट के लिए ढककर रख दिया और अब ये सब्जियां काफ़ी मात्रा में पक चुकी है, मतलब 70 से 80 परसेंट तक कुक हो चुका है। तब यहाँ पर हम एक चम्मच भर के अमचूर पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक डाला है आधी चम्मच और एक चम्मच कसूरी मेथी। इन, इन चीज़ों को डालने से बिल्कुल भंडारे वाला टेस्ट आएगा सब्जी में, तो इन चीज़ों को स्किप नहीं करना है।
इस सब्जी में प्याज, लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं पड़ता है। सिंपल मसालों के साथ बनती है और बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है। ढककर बिल्कुल सब्जियों के गलने तक हमें फिर से पकाना है और बीच-बीच में चलाते भी रहना है। तो यहाँ पर सब्जियाँ पक चुकी है, चेक कर लेंगे। इसके बाद इसमें आप अगर ग्रेवी डालना चाहते हैं तो ग्रेवी भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ड्राई बनाया है और हरा धनिया डालकर मिक्स करेंगे और दो मिनट पकाने के बाद गैस ऑफ करके ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो ये लाजवाब सी सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। इस सब्जी में आप चाहें तो कुमड़ा और लौकी भी डाल सकते हैं। तो सब्जियों के साथ खाने के लिए मैंने अजवाइन वाली पूड़ियाँ तल ली हैं, जिसके साथ ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है। भंडारे में हम यही खाते हैं, पूड़ी या किसी भी तरह की बेडमी पूड़ी होती है और उसके साथ ये भंडारे वाली मिक्स वेज की सब्जी होती है। तो इस तरह से बनाएँगे तो बिल्कुल भंडारे वाला टेस्ट भी पाएँगे और बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you और टेक केयर। मेरे चैनल को फॉलो करते रहें और लाइक और कमेंट भी करें अगर रेसिपी अच्छी लगती हो तो।